B two H six को diborane कहा जाता है। बी टू एच सिक्स का एक विशेष महत्व ये भी है कि इसमें Banana Bond पाया जाता है। Banana Bond या केला बंद या कदली बंद पाए जाते हैं और कदली बंदों की संख्या है वो दो होती है। कद, इसे कदली बंद क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी शेप होती है इस प्रकार से केले जैसी होती है। इससे पहले अपने बताएं कि बोरोन के बाहरी कक्षा के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, वन टू थ्री। इसी प्रकार इस बोरोन के बाहरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन हैं और तीन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनों के साथ क्या कर लिया इन्होंने, साझा कर लिया। साझे के बाद में इस बोरोन के बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हुए थे, तो छह इलेक्ट्रॉन बी एस थ्री दोनों के बाहरी कक्षा में छह छह इलेक्ट्रॉन थे। इन दोनों ने आपस में क्या किया है, इस प्रकार से बंध बनाया है। बंध बनाने वाले में जुड़ने वाले तीन हो गए, कक्षक देखो तो अपन तीन कर रहे हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट दो ही कर रहे हैं, इसलिए इसे थ्री, थ्री सी टू ई प्रकार का बॉन्ड कहते हैं और इस बॉन्ड की शायद बनाना जैसे होने का इसे Banana Bond कहा जाता है। ये थ्री सी टू ई प्रकार का एक विशेष बंध है। बाकी में दो ही सेंटर मिल रही है, दो इलेक्ट्रॉन है, तो टू सी टू ई यानी टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन होता है। यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होता है, तो ये चारों S P three hybrid hybrid orbital इस बोरोन के और ये चारों S P three hybrid orbital इस बोरोन के हैं। अब क्या करें, अपने बी टू एच सिक्स है उसका निर्माण कैसे किया जा सकता है। तो बी टू एच सिक्स का निर्माण करने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, इसको आपको याद करना पड़ेगा कि बी टू एच सिक्स के निर्माण की इस प्रकार से एग्जाम में पूछा जाता है कि बी एफ थ्री की क्रिया यदि एल आई एच के साथ करा दें पॉलीथर की उपस्थिति में, तो यहाँ पर बी टू एच सिक्स का निर्माण हो जाता है, यानी कि diborane का निर्माण हो जाता है और इसके साथ L I B H B F four का निर्माण होता है। यहाँ पर यदि एन ए ले लें, एन ए भी लिया जा सकता है, यदि यहाँ पर एन ए ले लें और कुछ अंतर नहीं होगा, यहाँ पर क्या बन जाएगा, एन ए बी एफ है फोर बन जाएगा और कोई खास है नहीं। इसके साथ N A B H four की क्रिया आयोडीन के साथ करा दें तो भी diborane का निर्माण हो जाता है, यानी कि बी टू एच सिक्स का निर्माण हो जाता है। इनकी रासायनिक अभिक्रियाओं की बात करें तो बी टू एच सिक्स है वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करें बी टू ओ थ्री बनाता है और साथ के साथ इसमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा बाहर निकलती है, यानी कि इसे ऑक्सीजन के साथ क्रिया, ऑक्सीजन के साथ क्रिया कराने को दहन कहा जाता है। तो यहाँ पर इसका एक प्रकार का दहन हो रहा है, बी टू ओ थ्री बना है और साथ के साथ बड़ी भारी मात्रा के अंदर ऊर्जा है वो बाहर निकल रही है, यानी कि यह वायु की उपस्थिति के अंदर जल रहा है और बोरोन का ऑक्साइड बनाता है।
तो इसे diborane ट्राईऑक्साइड कहा जा सकता है, ये बी टू ओ थ्री कह दें। इसकी अमोनिया के साथ क्रिया हो जाए तो अगली क्रिया जैसे बी टू एच सिक्स है, इसकी एन एच थ्री के साथ क्रिया जाए। एन एच थ्री आप जानते हो एक क्षार होता है, एक बेस होता है, और B H B two H six को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि B F sorry B two H six को आप ऐसे लिख सकते हो कि बी एच थ्री के दो अणु आपस में जुड़े हुए हैं। तो बी एच थ्री कैसा होता है, एक बी एच थ्री में एच एच एच, इसके पास बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन है, तो ये एक अष्टक न्यून है, इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है और ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है। तो ये एक ऐसा है कि लेविस एसिड है और ये इलेक्ट्रॉनों की कमी महसूस करता है, और कमी में कोई देने वाला मिल जाए तो अच्छा महसूस करता है। कमी के अंदर कोई देने वाला मिल जाए, जैसे आपके पास रुपए कम हो किसी दिन और आपको कुछ रुपए देने वाला मिल जाए तो आपको गुड फीलिंग आएगी, अच्छा महसूस करोगे। इसी प्रकार इसके पास कमी है क्योंकि इनके बारे कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन नहीं है। यदि अमोनिया कहे कि मैं लोन पेयर देना चाहता हूँ कि हाँ ज़रूर देव, स्वागत है, ये तो अति आनंददायी बात है। बी एफ थ्री खुश होकर इन इलेक्ट्रॉनों को यहाँ पर ग्रहण करता हुआ, और ये देखो ये लोन पेयर दे रहा है और ये बी एफ थ्री ले रहा है, कोई दे रहा है कोई ले रहा है। तो यहाँ पर लेने देने की क्रिया हुई है और यहाँ पर बी एच थ्री ने अमोनिया का, यानी कि अपने ऐसे कह दें शॉर्ट में बताना हो तो बी एच थ्री ने लोन पेयर ले लिए, कहाँ से ले लिए, अमोनिया से ले लिए हैं। तो ये एन एच थ्री के लोन पेयर यहाँ पर ये जो लोन पेयर थे वो बी एच थ्री की ओर आ रहे हैं, जिससे ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए हैं। तो बी टू एच सिक्स को अमोनिया के साथ क्रिया कराने पर क्या होगा, एन एच थ्री के साथ है क्रिया। तो, तो ये देखो बी एच थ्री है, ये देखो अमोनिया है। अमोनिया के पास क्या पाए जाते हैं, लोन पेयर पाए जाते हैं, और बी एफ थ्री अष्टक न्यून स्पीसीज है। ये बेचारा इलेक्ट्रॉनों की कमी महसूस कर रहा है। बी एफ थ्री की बात बी एच थ्री भी इलेक्ट्रॉन न्यून है, तो ये डाइमर के रूप में है, तो दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो इसने लोन पेयर दे दिए, इसने ले लिए। कोई दे रहा है कोई ले रहा है, जो देता है वो लुईस बेस होता है, यानी कि लेविस बेस है ये, और जो ले रहा है वो लेविस एसिड है। और इस प्रकार से एक प्रकार का साल्ट बन जाता है या कॉम्प्लेक्स बन जाता है। अपने मान लो कि ऐसी घटना कितनी बार घट गई है? छह बार घट गई है। कोई ले रहा है, कोई दे रहा है, ये ऐसी घटना छह बार घटी है। कैसे, क्यों ऐसा हुआ है कि छह सिक्स एन एच थ्री ने सिक्स एन एच थ्री ने क्रिया की है बी एच थ्री की होल ट्वाइस, ये तो diborane है और diborane की कितने अणु लिए हैं काम में? तीन अणु लिए हैं, तो तीन दुआ छह हो गई है। तो इस प्रकार का लेविस एसिड की बात, लेविस बेस की बात बार किया है, लेविस एसिड की बात बार किया है। तो बनने के बाद में अब इसे क्या कहते हैं, ये तो लेविस बेस है और ये लेविस एसिड है। कौन सा एसिड? लेविस एसिड है। और ये बना है तो इसे क्या कहते हैं यहाँ पे? साल्ट कहते हैं। ये बेचारा कोई लवण बन चुका है। अब इसकी आगे की घटना बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छी और अच्छे प्रोडक्ट बनाने वाली है। इसे अपने गर्म कर दें, इसे अपने गर्म कर दें तो सबसे विचित्र उत्पाद इस किताब का, इस यूनिट का, कि B three N three H six बन जाता है। और साथ में क्या होता है, और तो कुछ थी नहीं, हाइड्रोजन थी, तो साथ में हाइड्रोजन है वो माइनस हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन यहाँ पर छः ही हाइड्रोजन आई है और तीन तिया छः तिया अठारह थी, तो अठारह में से छः गए बारह, यानी कि सिक्स एच टू है वो, सिक्स एच टू नहीं, कितनी होगी, तीन और तीन छः और छः छः छत्तीस, छत्तीस में छः गए तीस, तो यहाँ पर क्या कितनी हाइड्रोजन बच गई, पंद्रह हाइड्रोजन बच चुकी है। यहाँ पर ये दो मोल बनते हैं, देखो छः है तो दो मोल बने हैं तो छः दो बारह हाइड्रोजन काम आ गई है, तो बारह दो चौबीस बच गई, तो बारह दो चौबीस, तो बारह हाइड्रोजन क्या हो गई है, बाहर निकल गई है। तो कुल मिलाकर ये तो संतुलित कर लोगे अभी कितनी हाइड्रोजन बाहर निकल रही है। तो बना क्या है, B three N three H six है, इसे कहा जाता है ए कार्बनिक बेंजीन। कार्बनिक बेंजीन ने तो अपने को बहुत ज़्यादा दुखी किया कि बहुत से कंपाउंड है, लेकिन अपने अब अकार्बनिक बेंजीन भी देखने को मिली है। अकार्बनिक बेंजीन कार्बनिक बेंजीन की तरह ही होती है। कार्बनिक बेंजीन कैसी, ऐसी। कार्बनिक बेंजीन के प्रत्येक कोने पर कौन बैठा है, सी एच। प्रत्येक कोने पर कौन बैठा है, सी एच।
कोण जहां मोड़ होता है वहां सी एच होता है। इसको आप इस प्रकार से बताया करते हो कि मैं निकला गड्डी लेकर, जहां मोड़ आया वहां कार्बन छोड़ आया। तो यहां भी कार्बन छोड़ दिया और यहां पर भी कार्बन छोड़ दिया, जहां जहां मोड़ आया वहां वहां कार्बन छोड़ आया। तो और साथ के साथ अब तीन डबल बंद भी है, ये बेचारी बेंजीन होती है और ये डबल बंद भी टिकले नहीं बैठते हैं, ये भी घूमते रहते हैं। कैसे घूम रहे हैं ये, ये ऐसे घूम रहे हैं। अब तो यहाँ है, अगली बार कुछ समय के पश्चात देखा गया कि ये बंद के इलेक्ट्रॉन यहाँ, ये यहाँ और ये यहाँ, कभी यहाँ कभी वहाँ, जिंदगी है कहाँ। अब ये देखो, ये बेचारे डबल बंद के इलेक्ट्रॉन घूम रही हैं। इसी प्रकार B three N three H six है, तो देखो B three N three H six ये अकार्बनिक बेंजीन है और ये बनाने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ पर बी थ्री है, बी थ्री एक बी दो बी तीन बी, तो इसके तीन संयोजकताएं होती है, ये तीन पहले ही बना कर रख लो चाहिए। और इसके भी क्या होती है, तीन संयोजकताएं होती है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है इनका, ये तीन बना कर रख लो चाहिए। और इसके नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है बीच में, तीन ही नाइट्रोजन के, एक दो तीन, तीन नाइट्रोजन। और हाइड्रोजन कितनी अच्छा है, प्रत्येक साथ एक एक हाइड्रोजन जुड़ा, एक दो तीन चार पाँच और छः, यहाँ वाला हाइड्रोजन इस प्रकार से है। अब देखो नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, बोरोन के पास बोरोन इलेक्ट्रॉनों का भूखा है, तो ये लोन पेयर इसको डोनेट कर रहा है, जिससे क्या बन गया, एक प्रकार का द्विबंध का निर्माण हो गया। ऐसा बन गया, एक उपसहसंयोजक बंध बन गया और एक सिंगल बंध बन गया, तो द्विबंध की बात ही है। इसी प्रकार यहाँ पर लोन पेयर दे रहा है, ले रहा है, दे रहा है, ले रहा है। इस प्रकार से बेंजीन जैसी संरचना बनी, क्योंकि बेंजीन की ये हाइड्रोजन को आप इस प्रकार से दर्शाओ तो ये वैसा ही दिखाई दे रहा है जैसा ये दिखाई दे रहा है, बस कार्बन की जगह कौन है, कार्बन की जगह बोरोन है, एक बोरोन है, एक नाइट्रोजन है, एक बोरोन है, एक नाइट्रोजन है। इसमें भी क्या पाया जा सकता है, अनुनाद पाया जा सकता है, यानी कि B B B N N N, एक सिंगल बंद है, यहाँ प्रत्येक कोने पर हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन दे रहा है, पहले इधर दे रहा था, अब इधर भी तो दे सकता है, ऐसे दे दे नाइट्रोजन, तो बंद के इलेक्ट्रॉन घूम गए, बंद के इलेक्ट्रॉन अब चक्री घूम गई। ऐसे मान लो कि ये बंद यहाँ आ गया, पहले यहाँ था अब यहाँ है, पहले यहाँ था अब यहाँ है, तो ये क्या हो गया, रेजोनेटिक स्ट्रक्चर हो गई। फिर भी ध्यान देना, अकार्बनिक बेंजीन कार्बनिक बेंजीन की तुलना में अधिक एक्टिव होती है, यानी कि अधिक क्रियाशील। एक्टिव का अर्थ है क्रियाशील होती है, यानी कि ज़्यादा क्रियाशील होती है कार्बनिक बेंजीन कार्बनिक बेंजीन की तुलना में। अकार्बनिक बेंजीन में भी कार्बनिक बेंजीन की तुलना में अनुनाद पाया जाता है। किस प्रकार से ये पाई बंध बनाती है, किस प्रकार से सिग्मा बंध बनाती है, इनको तो विस्तार से अपने जानेंगे, अकार्बनिक बेंजीन को अलग से अपने पढ़ेंगे। तो अपने अमोनिया के साथ अभिक्रिया से तो अपने यही जाना कि अमोनिया के साथ अभिक्रिया से बी टू सिक्स है वो अकार्बनिक बेंजीन बना देती है। और इसके बाद में।